नमस्ते फ्रेंड्स, मैजिक हैंडवर्क में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए दिल आकार का डिज़ाइन लेके आई हूँ और यह डिज़ाइन मुझे कमेंट में रिक्वेस्ट किया गया था। फ्रेंड्स, मुझे बहुत सारा डिज़ाइन रिक्वेस्ट में आता है, तो प्लीज़ आप मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिए, मैं एक एक करके सभी डिज़ाइन जो है आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और आज मैं जो आपको डिज़ाइन बता रही हूँ, यह डिज़ाइन आप ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको थोड़ा सा भी क्रोशिया चलाने आता है तो आप इसे आसानी से कम समय में ही तैयार कर सकते हैं। और इसमें मैंने स्टिच जो है बहुत कम रखा है, तो चलिए इसे हम बनाते हैं। सबसे पहले हम Toran Patti बनाएंगे, तो इसके लिए हमें अभी टोटल सात चैन तैयार करना है। तो ये हमारा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। नीचे से हम दूसरा वाला चैन में डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे। तो नीचे से ये हमारा दूसरा वाला चैन है, यहाँ पर हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो क्रूस में फंदा लेंगे, चैन में डालते हुए फंदे को निकालेंगे। जितना लंबा हमारा चैन होगा उसी के हिसाब से हमें फंदे को निकालना है। तो अभी हमें छः बार फंदे को निकालना है। तो हमने एक निकाल लिया, ये दो, ये तीन, चार, पाँच और ये छः। धीरे धीरे हमारा फंदा जो है छोटा होते जाएगा। इसके बाद हम क्रूस में फंदा लेंगे और दो दो ऊन से हम इस तरीके से निकालते जाएंगे। फिर से फंदा लेंगे, दो ऊन के बाद हम निकाल लेंगे, फिर से फंदा लेंगे, दो के बाद हम निकाल लेंगे, फिर से फंदा लेंगे, दो के बाद निकाल देंगे। तो इस तरीके से हम निकालते जाएंगे। लास्ट में हमारा दो बचेगा। डिज़ाइन का हमारा एक भाग बन गया। अब हम दूसरा भाग बनाएंगे। इसे हम इस तरीके से पलट देंगे और ये जो नीचे हमने जहाँ से बनाना शुरू किया था वहाँ से हम फिर से छः बार फंदे को निकाल लेंगे। सबसे पहला फंदा जो है हमारा लंबा रहेगा, उसके बाद धीरे-धीरे छोटा होते जाएगा। तो हमें छः बार इस तरीके से निकाल देना है और इसके बाद हम फंदा लेते हुए दो दो ऊन के बाद हम इस तरीके से निकालते जाएंगे। जैसे हमने पहला भाग बनाया था उसी तरीके से हमें दूसरा भाग भी बनाना है। तो ये हमारा दिल आकार का डिज़ाइन तैयार हो गया। पूरे डिज़ाइन में हम इसी तरीके से दिल आकार का डिज़ाइन बनाएंगे और इसके बाद हम इसके आगे बनाते हैं। तो अभी हम यहाँ पर तीन चैन बनाएंगे। ये हमारा एक, दो और ये तीन। हमने जो पहला वाला चैन लिया था इसमें हमें एक डबल क्रोशिया बनाना है। तो क्रूस में फंदा लेंगे, चैन में डालते हुए हम फंदे को बाहर निकालेंगे, फिर से फंदा लेंगे, थ्री का टू करेंगे, फिर से फंदा लेंगे, टू का वन, तो ये हमारा डबल क्रोशिया हो गया। इसके बाद जैसे हमने नीचे दिल आकार का डिज़ाइन बनाया था उसी तरीके से हमें बनाना है। तो अभी हमें छः चैन लेना है। तो ये हमारा छः चैन हो गया। सबसे नीचे वाले चैन से हम फंदा निकालेंगे छः बार, जैसे कि हमने नीचे बनाया था। तो ये वाला चैन में हम छः बार निकालते जाएंगे। सबसे पहला वाला जो फंदा रहेगा, जितना लंबा हमारा चैन रहेगा उसी का नाप से रहेगा, फिर धीरे धीरे ये छोटा होते जाएगा। तो हमें छः बार निकालना है। तो मैं आपको पूरा ये डिज़ाइन जो है बना करके अच्छे से दिखाती हूँ। तो ये हमारा दूसरा डिज़ाइन भी तैयार हो गया। बस इसी तरीके से हमें बनाते जाना है। तो फिर से हम यहाँ पर तीन चैन बनाएंगे और पहले वाले चैन में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। बस इसी तरीके से फ्रेंड्स आपको जितना लंबा तोरण का पट्टी रखना है आप उसी के हिसाब से बना लीजिए। तो मैं आपको पूरा बना करके फिर अच्छे से बताती हूँ। तो ये मैंने तोरण का जितना मुझे लंबाई रखना है उसी के हिसाब से पट्टी तैयार कर लिया। और मैंने जो Toran Patti बनाया इसका लंबाई जो है वो लगभग 25 इंच है। तो इसी के हिसाब से टोटल चौदह दिल वाला डिज़ाइन जो है तैयार हुआ है। अब हम इसके किनारे का डिज़ाइन बनाएंगे। तो उससे पहले ये जो हमारा लास्ट वाला ऊन है इसे हम अच्छे से क्रूस की मदद से पीछे लगा देंगे और बाद में हम इसे अच्छे से बांध देंगे। तो अभी मैं यहाँ पर किनारे का डिज़ाइन बना रही हूँ। तो ऊन को हम इस तरीके से बीचों बीच यहाँ पर जोड़ेंगे। पहला वाला जो हमने डिज़ाइन बनाया है उसके बीचों बीच हम यहाँ पर जोड़ेंगे। ऊन का जो color है आप अपने पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। ऊन हमारा अच्छे से जुड़ गया। इसके बाद इसमें हम तीन चैन लगाएंगे। ये हमारा एक, दो और ये तीन। डिज़ाइन को हम इस तरीके से सीधा कर लेंगे और इसके बाद हम बनाएंगे। ये हमारा उल्टा तरफ है, जिधर चैन था ये उल्टा तरफ है और ये हमारा सीधा तरफ है। और अब हम इसके बीच में डिज़ाइन बनाएंगे। तो यहाँ हमें पफ स्टिच बनाना है। तो क्रूस में फंदा लेंगे और बीच में हम डालते हुए इस तरीके से निकालेंगे। तो हमें फंदा जो है चार बार निकालना है। यहाँ पर हम एक पफ स्टिच बना रहे हैं।
तो ये हमारा तीन हो गया और ये चार। फिर सभी को हम एक साथ इस तरीके से लॉक कर देंगे और इसके बाद इसमें हम एक चैन लगाएंगे और इसके बाद हम इसी के बीच में फिर से एक और पफ स्टिच तैयार कर लेंगे। हमारा दूसरा पफ स्टिच तैयार हो गया। बस इसी तरीके से हमें पूरा डिज़ाइन जो है आगे बनाते जाना है। यहाँ पर हम फिर से तीन चैन लगा देंगे और डिज़ाइन के बीचों बीच इसे हम यहाँ पर लॉक कर देंगे और इसके बाद हम फिर से तीन चैन लगाएंगे और बीच में यहाँ पर हम बीच में एक पफ स्टिच, एक चैन, एक पफ स्टिच तैयार कर लेंगे, जैसे कि हमने पहले किया था। डिज़ाइन हमारा इसी तरीके से आगे बढ़ते जाएगा। तो मैं आपको पूरा लास्ट तक जो है ये डिज़ाइन बना करके फिर अच्छे से बताती हूँ। तो यहाँ तक मैं जो लास्ट वाला डिज़ाइन है वहाँ तक मैं आपको बना करके यहाँ तक दिखाती हूँ। हमारा ऊपर का जो डिज़ाइन है वो पूरा तैयार हो गया। अब हम इसके आगे का डिज़ाइन बनाएंगे। तो फिर से हम यहाँ पर तीन चैन लगा देंगे। ये हमारा एक, दो और ये तीन, और डिज़ाइन के बीचों बीच इसे हम लॉक करेंगे। फ्रेंड्स, अभी हम कोना पर का डिज़ाइन बनाएंगे। डिज़ाइन में हमारा चार कोना है, तो अभी हम पहला कोना बनाएंगे। तो पहले हम यहाँ पर चैन लेकर के देख लेंगे कि कितना चैन में हमारा डिज़ाइन जो है अच्छे से सेट हो रहा है। तो यहाँ मेरा चार चैन में डिज़ाइन जो है अच्छे से सेट हो गया। तो इसके बाद हम बीचों बीच इसे इस तरीके से लॉक कर देंगे और हमारा पहला कोना तैयार हो गया। दूसरा कोना में भी हम चार चैन लगा देंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से पहले आप चैन लगा करके देख लीजिएगा कि कितना चैन में कोना जो है अच्छे से सेट हो रहा है, उसके बाद आप बनाइएगा। तो यहाँ मेरा चार चैन में सेट हो गया। फिर हम ऊपर डिज़ाइन को यहाँ बीचों बीच यहाँ पर इसे लॉक करेंगे और फिर से हम तीन चैन बनाएंगे जैसे कि हमने पहले बनाया था।
और फिर हम नीचे यहाँ पर एक पफ स्टिच, एक चैन, एक पफ स्टिच बीचों बीच तैयार कर लेंगे। तो बस इसी तरीके से हमें डिज़ाइन को आगे बढ़ाते जाना है। हमारा दूसरा पफ स्टिच तैयार हो गया। इसके बाद हम यहाँ पर तीन चैन लगा देंगे और फिर इसे हमें डिज़ाइन के बीच में लॉक करना है। तो नीचे हमने जहाँ लॉक किया था उसी के नाप से हमें ऊपर इस तरीके से लॉक कर देना है और फिर से हम तीन चैन लगा देंगे और फिर बीच में हम एक पफ स्टिच, एक चैन, एक पफ स्टिच बनाएंगे। तो बस ऐसे ही हमें ऊपर का पूरा डिज़ाइन जो है तैयार करना है। तो मैं आपको पूरा लास्ट तक जो है डिज़ाइन करके फिर अच्छे से बताती हूँ। तो ये हमारा इस तरीके से ऊपर का डिज़ाइन जो है तैयार हो गया। अब मैं आपको तीसरा और चौथा कोना कैसे बनाना है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो जैसे हमने उस तरफ नाप करके चैन लगा करके बनाया था उसी तरीके से हम इधर भी चैन लगाएंगे और बीच में इसे लॉक करेंगे और उसके बाद फिर से हम यहाँ पर चैन लगा देंगे। बनाना शुरू किया था वहाँ पर हम क्रूस को ले जाएंगे और ऊन को इस तरीके से हम बाहर निकाल देंगे। तो ये हमारा किनारे का डिज़ाइन तैयार हो गया। अब हम इसके जाली के बीच में डिज़ाइन बनाएंगे। तो अभी हमें जाली में बस तीन सिंगल क्रोशिया बनाते जाना है। तो ये हमारा एक हो गया, दो और ये तीन। इसके बाद जो पफ स्टिच वाला जाली है उसमें हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद वाला जाली है उसमें हम तीन बनाएंगे। तो पफ स्टिच वाला जो जाली है उसमें हमें एक सिंगल क्रोशिया बनाना है और बाकी जितना भी जाली है सभी में हमें तीन सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो इस तरीके से हम ऊपर का जो लाइन है पूरा तैयार करेंगे और मैं आपको लास्ट तक जो है बना करके दिखाती हूँ कि हमें पहला कोना कैसे बनाना है। और फ्रेंड्स यहाँ मेरा तीन सिंगल क्रोशिया और बीच में एक सिंगल क्रोशिया फिर तीन सिंगल क्रोशिया करने से डिज़ाइन जो है अच्छे से सेट हो गया। अगर आपका डिज़ाइन सेट नहीं हो रहा है तो आप ज़्यादा या कम सिंगल क्रोशिया कर सकते हैं। तो बस ऐसे ही हम बनाते जाएंगे।
तो ये मैंने इस तरीके से डिज़ाइन जो है लास्ट तक तैयार कर लिया। अब हम पहला कोना बनाएंगे। तो पहला कोना में हमें बस तीन सिंगल क्रोशिया, एक चैन, तीन सिंगल क्रोशिया बनाना है ताकि जो कोना है हमारा अच्छे से सेट हो जाए। तो हमने तीन सिंगल क्रोशिया और एक चैन बना दिया। इसके बाद हम फिर से तीन सिंगल क्रोशिया इसमें बना देंगे। तो ये हमारा पहला कोना तैयार हो गया। दूसरा कोना भी हमें इसी तरीके से बनाना है। तीन सिंगल क्रोशिया, एक चैन, तीन सिंगल क्रोशिया। इसके बाद हम ऊपर तीन सिंगल क्रोशिया बनाते जाएंगे जैसे कि हमने पहले बनाया था। बीच में तीन सिंगल क्रोशिया और पफ स्टिच के बीच में एक सिंगल क्रोशिया। हमारा दो कोना तैयार हो गया है। इसे हम हल्के हाथों से इस तरीके से खींच देंगे ताकि यह डिज़ाइन जो है अच्छे से सेट हो जाए। और इसी तरीके से हमें तीसरा और चौथा कोना भी तैयार करना है। तो मैं आपको पूरा डिज़ाइन जो है बना करके फिर अच्छे से दिखाती हूँ। डिज़ाइन बनाने का तरीका जो है हमारा एक ही रहेगा। हमारा बहुत ही खूबसूरत तोरण का पट्टी तैयार हो गया है और इसका जो लंबाई है वो लगभग 25 इंच है और इसी पट्टी के हिसाब से ही हम नीचे का झालर बनाएंगे। और फ्रेंड्स, यहाँ मैंने Toran Patti के बीच में मोती भी लगा दिया है और आप चाहे तो मोती लगा के भी बना सकते हैं या फिर आप बिना मोती का भी बना सकते हैं। और यहाँ मैंने white कलर का मोती लगाया है, आप चाहे तो गोल्डन कलर का भी मोती लगा सकते हैं। हमारा पट्टी तैयार हो गया है। अब हम नीचे का झालर तैयार करेंगे। झालर जो है आप अपने पसंद के हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। यहाँ मैंने टोटल पंद्रह झालर लगाया है। तो उजला वाला जो झालर है इसमें मैंने शुरू में पंद्रह चैन का दूरी रखा है, उसके बाद मैंने दो डिज़ाइन बनाया है, फिर पंद्रह चैन का दूरी, फिर दो डिज़ाइन, फिर पंद्रह चैन का दूरी, इसी तरीके से मैंने यहाँ पर बनाया है। आप चाहे तो जैसे मैंने दो डिज़ाइन बनाया है, आप चाहे तो तीन या चार भी बना सकते हैं या फिर आप एक भी बना सकते हैं। और दो डिज़ाइन के बीच में मैंने पंद्रह चैन का दूरी रखा है, तो दूरी जो है आप अपने पसंद के हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। यहाँ मैंने एट white कलर का झालर बनाया है जिसमें पहले चैन बनाया है फिर डिज़ाइन, और सेवन Red color का झालर बनाया है जिसमें मैंने पहले डिज़ाइन बनाया है, उसके बाद मैंने चैन बनाया है।
झालर को जब हम इस तरीके से सेट करेंगे तो एक तरफ हमारा डिज़ाइन दिखेगा, उसके बगल में चैन दिखेगा, फिर एक तरफ डिज़ाइन, उसके बगल में चैन। तो इस तरीके से हमें डिज़ाइन को सेट करना है। और पूरा झालर बनने के बाद मैं आपको और भी ज़्यादा अच्छे से बताऊंगी ताकि आपको आराम से समझ में आ जाए। एक झालर में कितना आपको चैन का दूरी और कितना डिज़ाइन रखना है वो आप अपने पसंद के हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम जो white वाला झालर है वो मैं आपको बनाना बता देती हूँ। दोनों झालर बनाने का तरीका हमारा एक ही रहेगा, बस एक झालर में चैन के बाद डिज़ाइन बनाना है और एक में हमें शुरू से ही डिज़ाइन बनाना शुरू कर देना है। तो पहले हम white वाला जो झालर है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो इसके लिए यहाँ मैंने दूरी पंद्रह चैन का लिया है। तो पहले हम यहाँ पर पंद्रह चैन बनाएंगे और शुरू में फ्रेंड्स हमें थोड़ा सा ऊन जो है छोड़ देना है ताकि हमें Toran Patti में इसे जोड़ने में आसानी हो। तो याद से हमें शुरू में थोड़ा सा ऊन को छोड़ देना है और उसके बाद हम इस तरीके से पंद्रह चैन बनाएंगे। तो ये हमारा पंद्रह चैन तैयार हो गया। इसके बाद हम डिज़ाइन बनाएंगे। जैसे हमने Toran Patti में दिल वाला डिज़ाइन बनाया था उसी तरीके से हमें बनाना है। तो यहाँ पर हम सात चैन लेंगे। ये हमारा दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। सातवें वाले चैन में हमें डिज़ाइन बनाना शुरू करना है। तो मैं आपको पूरा ये वाला डिज़ाइन जो है बना करके फिर अच्छे से बताती हूँ। हमारा एक भाग तैयार हो गया है। डिज़ाइन को पलट देंगे और हम दूसरा भाग भी तैयार कर लेंगे। उधर से भी हम छः बार फंदे को निकालेंगे। एक डिज़ाइन हमारा तैयार हो गया। इसके ऊपर हम एक और इसी तरीके से डिज़ाइन तैयार कर लेते हैं। तो फिर से हम छः चैन बनाएंगे और हम डिज़ाइन बना लेंगे।
हमारा दूसरा डिज़ाइन भी तैयार हो गया। तो बस इसी तरीके से हमें पूरा झालर जो है बनाते जाना है। जितना लंबा आपको रखना है उतना बनाते जाइएगा। और इसके बाद हम यहाँ पर पंद्रह चैन लगा देंगे, जो हमारा दो डिज़ाइन का बीच का दूरी होगा। तो ये मैंने एक झालर जो है पूरा तैयार कर लिया है। डिज़ाइन को मैंने दो दो करके दो बार बनाया है और बीच में पंद्रह चैन का दूरी रखा है। और लास्ट वाला जो डिज़ाइन है इसमें मैंने एक ही डिज़ाइन बनाया क्योंकि इसके आगे मुझे नहीं बनाना है। तो यहाँ पर हम ऊन को इस तरीके से लॉक करेंगे और थोड़ी सी दूरी पर कैंची की मदद से ऊन को हम कट कर लेंगे और फिर हम पीछे की तरफ हम इसे अच्छे से बांध लेंगे। यहाँ मैंने बड़ा छोटा करते हुए white वाला जो झालर है वो टोटल आठ लगाया है और इसे तोरण में लगाने के बाद मैं आपको एक बार और अच्छे से दिखा दूंगी ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि एक झालर में मैंने दूरी कितना रखा है और डिज़ाइन कितना रखा है। यहाँ मैंने white वाला में ही मोती लगाया है, रेड वाला में मोती नहीं लगाया है। अगर आपको पसंद हो तो आप रेड वाला में भी मोती लगा सकते हैं। ऊन की मदद से ही मैंने यहाँ पर मोती लगाया है। ऊन मैंने फोर प्लाई लिया है तो ऊन को मैंने दो भागों में खोल दिया है और उसके बाद मोती लगाया है। और यहाँ मैंने मोती फोर एम एम साइज़ का उजला रंग का लगाया है। आप चाहे तो गोल्डन कलर का भी मोती लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हम सुई की मदद से मोती लगा देंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपको ऊन से मोती नहीं लगाना है तो आप धागे की मदद से भी मोती लगा सकते हैं।
बस इसी तरीके से हमें मोती लगाते जाना है और Toran Patti में भी हमें इसी तरीके से मोती लगाना है। और फ्रेंड्स, मैं अब आपको रेड वाला जो झालर है वो कैसे बनाना है वो बता देती हूँ। बनाने का तरीका हमारा एक ही रहेगा। तो इस तरीके से हम पहले थोड़ा सा ऊन छोड़ देंगे। इसी ऊन की मदद से हमें झालर को तोरण में जोड़ना है। यहाँ हम डिज़ाइन से ही बनाना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम सात चैन बनाएंगे और हमारा डिज़ाइन बनाने का तरीका जो है एक ही रहेगा। तो मैं आपको थोड़ा सा बना करके फिर दिखा देती हूँ। एक डिज़ाइन हमारा बन गया। अब हम इसके ऊपर एक और डिज़ाइन बना लेंगे। तो फिर से हम यहाँ पर छः चैन बनाएंगे। हमारा दूसरा डिज़ाइन भी बन गया। इसके बाद हम पंद्रह चैन लगा देंगे, जो हमारा डिज़ाइन का बीच का दूरी होगा। तो बस इसी तरीके से हमें झालर बनाते जाना है। तो ये हमारा एक झालर जो है तैयार हो गया है और लास्ट में बनने के बाद हम इस तरीके से यहाँ पर ऊन को लॉक कर देंगे। इसी तरीके से हम बड़ा छोटा करते हुए रेड वाला झालर जो है पूरा तैयार कर लेंगे। हमने सारा झालर जो है तैयार कर लिया है और अब मैं आपको इसे Toran Patti में कैसे जोड़ना है वो मैं आपको बता देती हूँ। और यहाँ मैंने जितना भी white वाला झालर है सभी में मोती लगा दिया है, Toran Patti में भी मोती लगा दिया है और जो हमारा रेड वाला जो झालर है उसे भी मैंने तैयार कर लिया है। यहाँ मैंने दो रंग से झालर बनाया है, आप चाहे तो एक रंग से भी झालर जो है तैयार कर सकते हैं। और अब हम इसे सुई की मदद से Toran Patti के साथ जोड़ते जाएंगे। अभी मैं आपको दो झालर जो है जोड़ करके दिखा देती हूँ और उसी तरीके से हमें सभी झालर को जोड़ना है।
झालर जोड़ना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो अभी हम पहले Toran Patti को इस तरीके से पलट देंगे, पीछे की तरफ से ही हमें जोड़ना है। और किनारे में ये जो हमारा किनारे वाला चैन है यहाँ पर हम सुई डालेंगे और बस हमें इस तरीके से जोड़ देना है। जोड़ने से पहले बस हम एक बार देख लेंगे कि झालर हमारा सीधा है कि उल्टा है, वो हमें अच्छे से देख लेना है। और इसके बाद हम इस तरीके से सुई की मदद से जोड़ लेंगे। White वाला झालर हमें इसी तरीके से जोड़ना है। और अब मैं आपको रेड वाला ये जो झालर है इसे मैं जोड़ के दिखा देती हूँ और इसे भी हम एक बार देख लेंगे कि सीधा है कि उल्टा है। और इसके बाद हम इसे जोड़ेंगे। जिस तरफ हमारा चैन रहेगा वो हमारा उल्टा रहेगा और फिर हम बराबर बराबर दूरी करते हुए झालर को जोड़ते जाएंगे। दोनों झालर हमारा जुड़ गया और आगे की तरफ से ये डिज़ाइन हमारा इस तरीके से दिखेगा। फ्रेंड्स, डिज़ाइन जो है मैं आपको एक बार और अच्छे से बता देती हूँ। हमने इस तरीके से पहले Toran Patti बना लिया और नीचे बराबर बराबर दूरी करते हुए झालर को लगा दिया। यहाँ मैंने झालर जो है पिन की मदद से लगाया है। अगर आपके पास पिन नहीं है तो आप ऊन के टुकड़े से भी झालर को लगा सकते हैं। बीच में मैंने इस तरीके से छोटा वाला झालर रखा और जैसा हमने एक भाग में झालर रखा उसी तरीके से हम दूसरे भाग में भी झालर रखेंगे। बीच में हमने दो एक बनाया है और नीचे एक रखा है। उसके बाद ये जो उजला वाला है इसमें मैंने दो दो बनाया है और नीचे एक रखा है। इसके बाद जो ये लाल वाला है इसमें मैंने तीन दो दो करके बनाया है और नीचे एक रखा है। इसके बाद जो उजला वाला है इसमें भी मैंने ठीक उसी तरीके से तीन बार दो दो करके बनाया है और नीचे एक रखा है। इसी तरीके से इसके बाद जो है लाल वाला है और उजला वाला है उसमें हम चार दो दो करके बनाएंगे, नीचे एक रखेंगे।
और किनारे जो हमारा लाल उजला है उसे मैंने पाँच दो दो करके बनाया है और नीचे एक रखा है। डिज़ाइन हमारा पूरा तैयार हो गया। आप भी यह डिज़ाइन अपने पसंद के कलर के ऊन से बनाइए और आपको यह डिज़ाइन कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट में लिखिए। और फ्रेंड्स, अगर आपको डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो फिर हम मिलते हैं एक और नए डिज़ाइन के साथ। Thank you.